नमस्कार, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं Arthvardhan चैनल में। DSP mutual fund अपना एक नया ईटीएफ लॉन्च करने जा रहा है, जो कि है DSP Nifty IT ETF। ये एनएफओ 21 जून को ओपन हो जाएगा और 3 जुलाई को क्लोज हो जाएगा। आपको यहाँ पर एक बात ये ध्यान में रखनी है कि एक ईटीएफ है, ईटीएफ के अंदर ट्रेड करने के लिए हमारे पास एक डीमैट अकाउंट होना जरूरी है, जिसके कारण हम आसानी से हम IT ETF के अंदर ट्रेड कर सकते हैं। ईटीएफ से इन्वेस्टमेंट करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहता है। जैसे ही आप जैसे ही आपको लगता है कि आपको कोई भी ईटीएफ के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है, तो आप अपने ट्रेडिंग टर्मिनल को ओपन करके वहाँ से डायरेक्टली अपने ईटीएफ को परचेज कर सकते हैं। यहाँ पर लिक्विडिटी की भी कमी नहीं होती है, मतलब ईटीएफ के अंदर यहाँ पर लिक्विडिटी की भी कमी नहीं होती है। और यहाँ पर जो ईटीएफ होते हैं वो ऑलरेडी डाइवर्सिफाइड होते हैं, मतलब हम अगर ईटीएफ के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें उसमें बहुत सारे फायदे रहते हैं। अब इस ईटीएफ के अंदर कौन से कौन से स्टॉक रहने वाले हैं वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर टॉप टेन स्टॉक्स कौन से कौन से हैं वो आप यहाँ पर अपने स्क्रीन के अंदर देख सकते हैं। यहाँ पर कोफोर्ज है जिसका वेटेज रहने वाला है 3.1 percent, H C L Technologies 9.5 percent, Infosys Limited 23.8 percent, L and T Technology Services 2.0 percent, L T I Mindtree 8.5 percent, Mphasis 3.1 percent, Persistent Systems 4.9 percent, Tata Consultancy Services 26.5 percent, Tech Mahindra 8.8 percent और विप्रो 9.8 परसेंट। यहाँ पर आपको एक बात ये ध्यान में रखनी है कि एक IT sector का ईटीएफ है और साथ में ये जो IT index है उसको पूरी तरीके से फॉलो करने वाला है। मतलब जो रिटर्न हमें IT index के अंदर मिलेंगे वही सेम रिटर्न हमें इस ईटीएफ के अंदर मिलेंगे। अब हम ये देखते हैं कि IT का जो इंडेक्स है उसने अभी तक कैसा रिटर्न दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने स्क्रीन ओपन किया है, वो है गूगल फाइनेंस। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये निफ्टी आईटी का यहाँ पर हम चार्ट देख सकते हैं। यहाँ पर निफ्टी आईटी भी आप क्लियरली देख सकते हैं और साथ में यहाँ पर इसका चार्ट देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पर वन मंथ पर क्लिक करता हूँ तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर वन मंथ के अंदर IT index ने यहाँ पर 1.16 परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर सिक्स मंथ का देखते हैं तो यहाँ पर इस इंडेक्स ने 0.59 परसेंट का रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही कम है। लेकिन अगर हम एक साल का यहाँ पर रिटर्न निकालते हैं तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि 2.8 परसेंट का रिटर्न दिया है, जो कि बहुत कम है। लेकिन अगर हम पाँच साल का रिटर्न निकालते हैं तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर 104 परसेंट का रिटर्न दिया है, मतलब हमारे पैसे ऑलमोस्ट यहाँ पर डबल हो चुके हैं। और अगर हम मैक्सिमम यहाँ पर रिटर्न निकालते हैं तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर इस इंडेक्स ने 28,950 परसेंट का रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही शानदार है। जब ये इंडेक्स शुरू हुआ था तब उसका जो वैल्यू था वो था नाइन्टी सिक्स रुपीज़ का, और अभी हम देख सकते हैं कि ये वैल्यू कितना है 28,554। मतलब यहाँ पर जो रिटर्न है वो बहुत ही शानदार देखने को मिल रहा है over the longer period of time. अगर हम इस ईटीएफ के एनएफओ डेट्स की बात करें तो ये एनएफओ 21 जून को ओपन हो जाएगा और थर्ड जुलाई को क्लोज हो जाएगा। इस ईटीएफ का बेंचमार्क रहने वाला है निफ्टी आईटी टीआरआई। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, जैसे ही इंडेक्स का रिटर्न रहने वाला है वैसे ही सेम रिटर्न्स आपको इस ईटीएफ के अंदर देखने को मिलेंगे। एग्जिट लोड जो है, जो भी आपका डीमैट अकाउंट के अंदर ब्रोकरेज रहता है वही सेम रहने वाला है। इन्वेस्टमेंट के मामले में अगर हम बात करें तो अगर आप एएमसी के साइड से परचेस करते हो ईटीएफ को तो मिनिमम फाइव थाउजेंड रुपीज़ का आपको परचेस करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप अपने डीमैट अकाउंट से यूनिट्स को परचेस करते हो तो मात्र एक यूनिट परचेस करके आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो। asset allocaion की बात करें तो यहाँ पर इक्विटी पोर्शन में मिनिमम 95% से लेके मैक्सिमम 100% जितना asset allocaion रहने वाला है, और डेट पोर्शन में यहाँ पर मिनिमम 0% से लेके मैक्सिमम 5% जितना asset allocaion रहने वाला है। डेट पोर्शन में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट लिक्विडिटी को मेंटेन करने के लिए किया जाता है। अब मेरा क्या मानना है इस ईटीएफ के बारे में वो मैं आपको बताता हूँ। इस ईटीएफ के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपके पास डीमैट अकाउंट होना जरूरी है। ये एक थीमेटिक फंड होने के कारण आपको अपने एडवाइज़र से एक बार ज़रूर बात कर लेनी चाहिए। अगर आपने और भी कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो इस ईटीएफ के अंदर इन्वेस्टमेंट करके आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर पाओगे। ये ईटीएफ शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल भी नहीं है और साथ में ये वॉलेटाइल भी बहुत ही ज़्यादा रह सकता है। ये बात आपको इन्वेस्टमेंट से पहले ध्यान में रखनी है। अगर आपको इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग किसी भी तरीके के क्वेश्चन है तो आप हमें Telegram, Twitter और Instagram पर फॉलो करके अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.